नमस्कार दोस्तों, bihar samachar में आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज की 20 ताजा और काम की खबरों को। लेकिन खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है कि कृपया इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए। साथ ही चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर उसे ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की Top 20 breaking news on Roy Lok. Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने इंटरमीडिएट के सत्र 2021-23 के तहत कक्षा 11 में रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख एक बार फिर बढ़ा दी है। अब स्टूडेंट्स 30 january 2022 तक अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। ग्यारहवीं में रजिस्ट्रेशन के लिए तीसरी बार तारीख आगे बढ़ाई गई है। इससे पहले 27 दिसंबर 2021 और फिर 10 january 2022 तक तिथि आगे बढ़ाई गई थी। Bihar में अगले बहत्तर घंटे तक बारिश के आसार नहीं है। मौसम शुष्क रहेगा। हालांकि अधिकतर इलाके में आसमान साफ होने की वजह से रात के तापमान में कमी और दिन के तापमान में गिरावट दर्ज हो सकती है। दरअसल समूचे प्रदेश में पछुआ और उत्तरी पश्चिमी हवा चलना शुरू हो गया है। आईएमडी के मुताबिक न्यूनतम तापमान में अगले तीन दिन में तीन से पांच डिग्री की कमी आने का पूर्वानुमान है। मौसम विज्ञानियों के मुताबिक अट्ठाईस तारीख से एक बार फिर बर्फीली ठंडक लिए हवा चलने से तापमान नीचे जाएगा। इसकी वजह से एक बार फिर प्रदेश के कई इलाकों में कोल्ड डे की स्थिति बन सकती है। Bihar बोर्ड एक फरवरी से इंटर की परीक्षा का आयोजन करने जा रहा है, जिसमें वैसे परीक्षार्थी जिनके प्रवेश पत्र में फोटो की त्रुटि हो गई है उन्हें परीक्षा में बैठने की अनुमति दी जाएगी। जिन स्टूडेंट्स के एडमिट कार्ड के फोटो में अगर गड़बड़ी हो या किसी अन्य की तस्वीर छपी हो तो छात्रों को पहचान पत्र के साथ परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा। छात्र Aadhaar card, PAN card, voter ID, passport, driving licence अथवा फोटोयुक्त बैंक का पासबुक लेकर परीक्षा केंद्र पर आए। इसके साथ ही पहचान पत्र की छायाप्रति राजपत्रित अधिकारी से सत्यापित कराकर परीक्षा केंद्र पर जमा करना होगा। गया में छह महीने से अधिक समय से राशन नहीं लेने वाले सभी राशन कार्डधारियों के राशन कार्ड अब निरस्त कर दिए जाएंगे। यह फैसला यानी फरमान डीएम त्यागराजन एसएम ने आपूर्ति टास्क फोर्स की बैठक में दिया है। उन्होंने कहा है कि छह महीने से अधिक समय से राशन नहीं लेने वालों की गहनता से जांच कर उन्हें नोटिस भेजा जाए और उनके राशन कार्ड को तत्काल प्रभाव से रद्द कर दी जाए ताकि अन्न की बर्बादी न हो और गरीबों तक अन्न पहुंच सके। Bihar में दूसरे दिन भी आरआरबी एनटीपीसी रिजल्ट को लेकर छात्रों ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया। राज्य में पिछले दो दिन से अलग अलग स्थानों पर उग्र युवाओं व छात्रों के द्वारा ट्रेनें रोकी जा रही हैं और रेलवे पटरियों को जाम किया जा रहा है। रेलवे की ग्रुप डी परीक्षा में किए गए बदलाव के विरोध में मंगलवार को भी छात्रों ने patna, आरा, बक्सर, नवादा और bihar शरीफ आदि कई जगहों पर जमकर हंगामा और प्रदर्शन किया। छात्रों ने गया नवादा रेलखंड पर ट्रैक से क्लिप उखाड़ डाले। Bihar शरीफ स्टेशन पर छात्रों के प्रदर्शन के कारण नई दिल्ली जाने वाली श्रमजीवी एक्सप्रेस डेढ़ घंटे तक आउटर सिग्नल पर खड़ी रही। आक्रोशित छात्रों ने नवादा रेलवे स्टेशन पर पथराव और रेल थाना पर हमला कर दिया। वहीं बक्सर में हावड़ा दिल्ली रेल पथ को जाम रखा। हंगामा और ट्रैक जाम करने की जानकारी मिलने पर जगह जगह पुलिस और प्रशासन के वरीय अधिकारी पहुंचे।
छात्रों के विरोध प्रदर्शन के चलते देश भर में कई प्रमुख ट्रेनों के संचालन पर असर देखा जा रहा है। कई ट्रेनें डाइवर्ट की गई हैं तो कई देरी से चल रही हैं। रेलवे भर्ती परीक्षाओं को लेकर बवाल करने वाले अभ्यर्थियों के लिए रेल मंत्रालय ने चेतावनी जारी की है। रेल मंत्रालय रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से कहा गया है कि ऐसे अभ्यर्थियों पर आजीवन प्रतिबंध लगाया जा सकता है। आरआरबी के नोटिस के अनुसार संज्ञान में आया है कि रेलवे नौकरी के इच्छुक उम्मीदवार रेलवे पटरियों पर विरोध प्रदर्शन, ट्रेन संचालन में व्यवधान, रेलवे संपत्तियों को नुकसान पहुंचाने जैसी उपद्रवी गैर कानूनी गतिविधियों में संलिप्त हुए हैं। इस तरह की गतिविधियां उच्चतम स्तर की अनुशासनहीनता प्रदर्शित करती है। अभ्यर्थियों का यह कृत्य उन्हें रेलवे या सरकारी नौकरियों के लिए अनुपयुक्त बनाती हैं। रेल मंत्रालय ने कहा कि ऐसी गतिविधियों के वीडियो की जांच कराई जाएगी और गैर कानूनी गतिविधियों में शामिल पाए जाने वाले उम्मीदवारों के खिलाफ पुलिस कार्रवाई के साथ साथ ही उन्हें रेलवे की नौकरी प्राप्त करने से आजीवन प्रतिबंधित भी किया जाता है। Bihar के अठारह जिलों में जमीन की सर्वे का काम शुरू हो गया है। भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय ने राजधानी patna समेत प्रदेश के अठारह जिलों में विशेष भूमि सर्वेक्षण और बंदोबस्त का काम शुरू कर दिया है। बता दें कि जिन जिलों में जमीन का सर्वे हो रहा है वहां निदेशालय द्वारा शिविर लगाया जाएगा। यहीं से पूरे काम को कंट्रोल किया जाएगा। सर्वे के पहले चरण में बीस जिलों में कार्य शुरू किया गया था। हालांकि इन जिलों में सर्वे का काम लगभग पूरा होने के बाद सरकार ने बचे हुए अठारह जिले यथा patna, मुजफ्फरपुर, गया, भागलपुर, कैमूर, बक्सर, वैशाली, रोहतास, भोजपुर, सारण, दरभंगा, औरंगाबाद, सिवान, गोपालगंज, पूर्वी चंपारण, मधुबनी, समस्तीपुर व नवादा में भी विशेष सर्वेक्षण और बंदोबस्त का काम शुरू कर दिया है। राज्य में लागू पूर्ण शराबबंदी कानून 2016 में एक अहम संशोधन होने जा रहा है। इसके तहत अब शराब पीने वालों पर कार्रवाई के लिए अलग से प्रावधान किया जा रहा है। शराब पीने वालों से जुड़े मामलों पर कार्रवाई करने का अधिकार या ऐसे मामलों की सुनवाई का अधिकार कार्यपालक दंडाधिकारी को सौंप दी जाएगी। वे ऐसे मामलों की सुनवाई कर सकेंगे और शराब पीने के दोषी व्यक्ति पर पचास हजार रुपये तक का जुर्माना करने का अधिकार उनको होगा। इतना अधिक जुर्माना लेकर संबंधित आरोपित को छोड़ा भी जा सकता है। हालांकि यह प्रावधान शराब की तस्करी, बिक्री, भंडारण, ट्रांसपोर्टेशन और शराब से जुड़े किसी तरह का धंधा करने वालों पर लागू नहीं होगा। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने एक बड़ा फैसला लेते हुए अप्रैल एवं मई में इंटर की विशेष परीक्षा लेने की घोषणा की है। यह बोर्ड द्वारा बड़ा निर्णय है और इसका दूरगामी परिणाम परीक्षार्थियों पर पड़ेगा। बोर्ड ने स्पष्ट कर दिया है कि जो छात्र इंटर की मुख्य परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे और उन्होंने सेंटअप की परीक्षा दी है तो विशेष परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। कई परीक्षार्थियों की शिकायत है कि सेंटअप की परीक्षा में शामिल हुए हैं लेकिन स्कूल के प्राचार्य की गलती के कारण फॉर्म नहीं भर पाए या मुख्य परीक्षा में शामिल नहीं हो पा रहे हैं। ऐसे परीक्षार्थियों को Bihar बोर्ड ने विशेष परीक्षा का अवसर दिया है।
राज्य में मंगलवार को दो नए कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। नए संक्रमित पाए जाने वाले संक्रमितों में patna जिले में दो सौ चौरासी, पूर्णिया में दो सौ तिरपन, समस्तीपुर में दो सौ दो, पूर्वी चंपारण में एक सौ उन्नीस, मधुबनी में एक सौ एक और मुजफ्फरपुर में एक सौ बारह नए संक्रमित पाए गए हैं। इसके साथ ही अररिया में बाईस, अरवल में उनतीस, औरंगाबाद में उन्नीस, बांका में अड़तालीस, बेगूसराय में छिहत्तर, भागलपुर में तिरासी, भोजपुर में सत्तावन, बक्सर में पच्चीस, दरभंगा में अड़सठ, गया में सोलह, गोपालगंज में चौहत्तर, जमुई में सैंतीस, जहानाबाद में सत्रह, कैमूर में पाँच, कटिहार में उनतीस, खगड़िया में उन्नीस, किशनगंज में बाईस, लखीसराय में आठ, मधेपुरा में इक्यासी, मुंगेर में चौवालीस, नालंदा में सत्रह, नवादा में आठ, रोहतास में सत्ताईस, सहरसा में पैंतालीस, सारण में अठहत्तर, शेखपुरा में ग्यारह, शिवहर में ग्यारह, सीतामढ़ी में पचास, सिवान में अड़तीस, सुपौल में बारह, वैशाली में छियानवे और पश्चिम चंपारण जिले में नवासी नए संक्रमित मिले हैं। इसी के साथ दूसरे राज्य के छब्बीस लोग भी संक्रमित पाए गए हैं। सरकार ने पद्म पुरस्कारों के नामों का घोषणा की है। इसमें सीडीएस विपिन रावत और यूपी के पूर्व सीएम कल्याण सिंह को मरणोपरांत पद्म विभूषण पुरस्कार मिलेगा। पद्म पुरस्कारों में कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद भी शामिल हैं, उन्हें भी पद्म भूषण से सम्मानित किया जाएगा। इसके अलावा नीरज चोपड़ा को भी पद्मश्री सम्मान दिया जाएगा। bihar के शराबबंदी कानून में संशोधन की तैयारियों के तहत शराब पीने और शराब बेचने वालों के लिए अलग अलग कोर्ट होंगे। पीने से संबंधित मामलों की सुनवाई कार्यपालक दंडाधिकारी कर सकते हैं। उत्पाद आयुक्त बी कार्तिकेय धनंजय ने सोमवार को संवाददाताओं से बातचीत करते हुए यह बातें कही। उन्होंने कहा कि पिछले दो वर्षों से मद्य निषेध कानून में संशोधन की तैयारी चल रही है। इसका मकसद न्यायालय पर दबाव कम करना है, साथ ही शराब के मामलों में ट्रायल जल्द पूरा कर दोषियों को सजा दिलाना है। bihar लोक सेवा आयोग ने राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेजों में सहायक प्राध्यापक भर्ती परीक्षा के परिणाम घोषित कर दिए हैं। बीपीएससी की ओर से मिली आधिकारिक सूचना के अनुसार विज्ञापन संख्या चौवालीस दो हज़ार बीस के तहत विज्ञापन यानी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग bihar के तहत राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेजों में सहायक प्राध्यापक और सैनिक इंजीनियरिंग के कुल तीन सौ छह पदों के लिए योग्य व इच्छुक अभ्यर्थियों से आवेदन आमंत्रित किए गए थे। इस भर्ती परीक्षा के लिए आयोग को कुल तीन हजार बयालीस आवेदन प्राप्त हुए थे। आयोग ने बताया कि 21 सितंबर 2021 को patna स्थित दो परीक्षा केंद्रों में लिखित परीक्षा का आयोजन किया गया था। कुल 1415 उम्मीदवार ही शामिल हुए थे। परीक्षा के बाद मूल्यांकन में 25/1/2022 को कुल 740 उम्मीदवारों को सफल पाया गया है। बीपीएससी इस असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा में भाग लेने वाले अभ्यर्थी अपना रिजल्ट आयोग की वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in पर जाकर चेक कर सकेंगे। bihar के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा है कि bihar विधान परिषद की 24 सीटों के लिए भाजपा और जदयू में समझौता तय हो गया है। भाजपा 13 और जदयू 12 सीटों के मान्य फार्मूले पर चुनाव लड़ने की तैयारी में है। जहां तक सहयोगी दलों को सीट बंटवारे की बात है तो इसका निर्णय जदयू और भाजपा के सीट बंटवारे के बाद ही होगा। दरअसल जदयू का सहयोगी दल हम सेक्युलर है, जबकि भाजपा के निकट सहयोगी के रूप में मुकेश सहनी की वीआईपी और केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस की रालोसपा पहले से निर्धारित है। श्री चौधरी ने बताया कि दोनों बड़े बड़े दल अपने अपने सहयोगियों को इसी फार्मूले के आधार पर विश्वास में लेंगे।
उन्होंने दो टूक कहा कि भाजपा और जदयू के बीच सीट विभाजन को लेकर कोई मतांतरण नहीं रह गया है, दोनों आपसी समझ के साथ आगे बढ़ रहे हैं। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण ने देश के तिरपन शहरों में 114 आधार सेवा केंद्र या आस्क की स्थापना की है। इन केंद्रों पर एक ही जगह आपको आधार कार्ड से जुड़ी सभी सेवाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। यूआईडीएआई ने सोमवार यानी 24 जनवरी को ट्वीट कर यह जानकारी साझा की है। इन केंद्रों पर आप जाकर आधार कार्ड बनवाने के साथ साथ आधार कार्ड में नाम, आवासीय पता बदलाव भी करवा सकते हैं। अपना आधार कार्ड अपडेट कराने के लिए भी आप आस्क की सेवा ले सकते हैं। आधार कार्ड यानी आधार सेवा केंद्र परियोजना के पहले चरण में यूआईडीएआई ने 114 आधार सेवा केंद्र खोलने की योजना बनाई है। यह केंद्र देश भर के तिरपन शहरों में होंगे। सभी महानगरों के अलावा सभी राज्यों की राजधानी एवं केंद्र शासित प्रदेशों में कम से कम एक केंद्र खोले जाएंगे। बिहार सरकार ने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग नई दिल्ली को मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड की पीड़िताओं के मुआवजा भुगतान से संबंधित रिपोर्ट सौंपी है। इसमें सरकार की ओर से कहा गया है कि उनचास पीड़िताओं को तीन से नौ लाख रुपए तक की मुआवजा राशि दी जा चुकी है। इसके अलावा सरकार ने बताया कि इस कांड के मुख्य दोषी ब्रजेश ठाकुर सहित उन्नीस को सजा हुई है। मंगलवार को यह जानकारी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के मीडिया व कम्युनिकेशन के डिप्टी डायरेक्टर जे श्रीवास्तव ने प्रेस रिलीज कर दी। इंटर और मैट्रिक की परीक्षाओं में शामिल होने जा रहे भागलपुर के करीब बिरानवे हजार छात्रों में से सत्तर हजार को कोरोना का टीका लग चुका है। शेष को भी टीका जल्द लगा दिया जाएगा। सोमवार को भागलपुर डीओ ने केंद्राध्यक्षों के साथ ऑनलाइन बैठक कर इसकी समीक्षा की। पंद्रह वर्ष से कम उम्र के होने के कारण जिन परीक्षार्थियों को वैक्सीन नहीं लगा है उनके बारे में डीओ ने कहा कि ऐसे छात्रों की उम्र पंद्रह वर्ष होने पर ही वैक्सीन लगेगी। ऐसे में पंद्रह वर्ष से कम उम्र के परीक्षार्थी को परीक्षा देने से नहीं रोका जाएगा। ट्रेनों में सफर करने वाले यात्रियों को रात्रि में किसी तरह की परेशानी न हो, इसके लिए रेलवे ने जागरूकता अभियान शुरू कर दिया है। बताया जाता है कि रेलवे की ओर से रात्रि में दस बजे के बाद फोकस लाइट को छोड़कर केबिन में अन्य लाइट के प्रयोग न करने की बात कही गई है। इसके अलावा रात्रि दस बजे के बाद कोच में आपस में वार्तालाप के दौरान सहयोगी को किसी प्रकार की असुविधा न हो, इसके लिए रेलवे यात्रियों से अनुरोध किया जा रहा है। साथ ही रात्रि में टिकट चेकिंग स्टाफ, रेल सुरक्षा बल, इलेक्ट्रीशियन, कैटरिंग स्टाफ और मैनेज मेंटेनेंस स्टाफ को भी निर्देश जारी किया गया है। इसमें रात्रि में कार्य निष्पादन के दौरान अनावश्यक रूप से किसी प्रकार का शोरगुल न हो, इसके लिए भी जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। वरिष्ठ नागरिकगण, दिव्यांगजन और अकेली यात्रा कर रही महिला यात्रियों को रेल कर्मियों द्वारा जरूरत पड़ने पर तत्काल मदद पहुंचाई जाएगी। पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी राजेश कुमार ने इस बात की जानकारी दी। बिहार पुलिस के सोलह अधिकारियों व जवानों को विशिष्ट और सराहनीय सेवा के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक मिला है। एडीजी सुनील मानसिंह खोपरे और एडीजी सुनील कुमार को विशिष्ट सेवा पदक मिला है। वहीं मुजफ्फरपुर के झपा स्थित सीआरपीएफ के रेंज डीआईजी विमल कुमार बिष्ट को राष्ट्रपति पदक मिला है। गणतंत्र दिवस यानी छब्बीस जनवरी के मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद इन पुलिसकर्मियों को सम्मानित करेंगे।